नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे JKP VS ARI के बीच जो खेला जाएगा Malmo T10 का मैच। अब जेकेपी बहुत ज़्यादा अटैकिंग खेलता है, इनका बैट पकड़ने का स्टाइल से शुरू करके बैट चलाने का स्टाइल अगर देखोगे ना बहुत अटैकिंग खेलता है। हाँ, यहाँ पे अगर अटैकिंग खेलता है ना, क्वेश्चन निकल के आता है, बहुत ज़्यादा विकेट गिरने के चांसेस हो जाते हैं। जो इनका दोनों मैच इन्होंने विन किया बट बहुत ज़्यादा ना विकेट लॉस किया था इन्होंने एक वीक ओपोनेंट के अगेंस्ट। स्टिल ARI सबसे अच्छा मैच होगा इस टूर्नामेंट का, बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है, लास्ट सीजन की विनर भी थे, बहुत ही अच्छा खेला था last season, most probably top four में भी थे। तो ये जो टीम है ना ये भी अटैकिंग खेलता है बट इनका थोड़ा नेचर थोड़ा कम है कंपेयर टू जेकेपी। ये हंड्रेड परसेंट अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, मैं बार बार इसीलिए बता रहा हूँ, बहुत विकेट गिरने वाला है, ध्यान से पूरा वीडियो देखना। साथ ही साथ मैं ना जेकेपी का पास्ट रिकॉर्ड भी डिस्कस करूंगा, क्योंकि ना अब देखो जो प्लेयर स्टैट वाइज अच्छे हैं, पास्ट में भी अच्छे करके आ रहे हैं ना, वो देखना इस सीजन में कभी ना कभी अच्छा खेलना स्टार्ट कर देंगे, तो इसलिए आपको इंपॉर्टेंट होंगे पास्ट रिकॉर्ड भी देखना। वीडियो पूरा अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक करना एंड सबसे पहले ना चैनल में अगर न्यू हो तो पहले सब्सक्राइब करो एंड टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ चार बजे से पहले, जो मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम चार बजे, तो इससे पहले टेलीग्राम ज्वाइन होना, बिकॉज आफ्टर टॉस जो भी अपडेट्स होंगे ना आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल हो जाएगा। एंड हाँ, बहुत ही जल्द ना पौंडीचेरी टी ट्वेंटी स्टार्ट होगा, अदर्स डोमेस्टिक इंटरनेशनल चलेगा, साथ ही साथ मलमो के कवरेज और इसके बाद एशियन के कवरेज, तो बहुत ज़्यादा सीरीज़ आने वाले हैं, तो इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक रख दूंगा टेलीग्राम का, अगर लिंक काम नहीं किया तो आप टेलीग्राम पे जाना और नहीं यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ब्लू कलर का लिंक होगा, लिंक से ज्वाइन हो सकते हो। अगर लिंक काम नहीं किया तो टेलीग्राम पे जाके ना आप at the rate team F D F search कर सकते हो। ये टीम fantasyduniya फैमिली का एड्रेस है, यहाँ पे अगर देखोगे चौदह हज़ार पाँच सौ और इससे थोड़े कम चौदह हज़ार चार सौ के करीब मिलेंगे। यहाँ पे ज्वाइन होना, फाइनल अपडेट मिलेंगे। गाइस गलत जगह मत जाना, मैं बार बार बता रहा हूँ, ये लोग फेक ग्रुप देखो at the rate team F D F eleven ऐसा कुछ इलेवन इलेवन हम लोग नहीं लगाते, हम लोग सिंपल fantasyduniya फैमिली का चैनल है, तो at the rate team F D F है, तो ज्वाइन हो जाना अगर चाहे मन किया तो। तो मैं आता हूँ analysis में, आप लाइक करके स्टार्ट करो, इससे मोटिवेशन बना रहेगा। ARI इन्होंने चार खेल के आ रहा था, चार में से इन्होंने तीन विन भी किया। आ, ये क्या हो रहा है मुझे नहीं मालूम, हाँ चलो इस बार आते हैं, ठीक है। हाँ ARI इन्होंने चार में से तीन विन किया, टीम बहुत अच्छा है। इनका रेगुलर ओपनर कौन है? एम डी बाबर, ये रेगुलर ओपनर है। अब आ चुके हैं तो ये ओपनिंग करेंगे, राइट हैंडेड बैट्समैन है। इनके साथ बशीर अहमद, ये ना बेसिकली वन डाउन बैट्समैन है। जो इनका ओपनर था वो फिलहाल है नहीं, तो चलो छोड़ देते हैं, ये ओपनिंग कर रहे हैं इनके साथ, ठीक ठाक प्लेयर है। मेरा मानना है कि दोनों को लेके चलो, पास्ट रिकॉर्ड दोनों का ठीक ठाक है। बट हाँ, इनको ना आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे और ये बॉलिंग ज़्यादा करता नहीं है, बहुत ही रेयर केसेस में बॉलिंग करेगा, तो बैट्समैन के हिसाब से आपको लेना पड़ेगा अगर बॉलिंग ऑलराउंडर सेक्शन से आपको लेना है तो।
एंड हाँ ये पावर प्ले में खेलेगा, ये दोनों ओपनिंग करेगा ना पावर प्ले में ना ओपोनेंट के सबसे अच्छा बड़ा wicket taker Zabihullah Zadran last season के पाँच मैच में दस विकेट टेकर बहुत अच्छा प्लेयर है, वो कर खेलेगा। अब वहाँ से क्वेश्चन आता है कि क्या करे ना करे, बाद में आता हूँ। सुल्तान को ले लेना, वन डाउन खेलेगा, अच्छा बैट्समैन है। एंड हाँ एक चीज़, ये अब जब जब इनका विकेट कलम में विकेट देखे ना तब तक इन्होंने विकी नहीं किया, मतलब अगर विकी करता है, विकी ये जब प्लेइंग लेवल निकल के आता है उसके बाद विकी लिखा रहेगा तो बॉलिंग नहीं करेगा, अदरवाइज बॉलिंग करेगा तो बॉलिंग कर सकता है, कंफर्म नहीं हूँ। बेसिकली ये पार्ट टाइमर है, मेन बॉलर नहीं है, ऑलराउंडर नहीं है, ध्यान देना। बट हम बैट्समैन बहुत अच्छा है, लास्ट सीजन बहुत ही अच्छा बैटिंग किया था। आ, मतलब नहीं बनता, ज़्यादा नहीं बोलूँगा, मतलब नहीं बनता इस सिनेरियो में। अफसर खान आप जेल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में पावर प्ले में बॉलिंग करेगा तो शायद मैं रोटेशन करूँ। एंड हाँ ये बॉलर बहुत अच्छा है, इनका बॉलिंग बहुत अच्छा है, बट ये विकेट टेकर नहीं है, जिस कारण के लिए विकेट मिल नहीं रहा है, बट स्टिल ट्राई कर सकते हो, मतलब नहीं बनता। और गाइस यहाँ से अब्बास अयूबी जीएल में रोटेशन करना, एक मैच में तीन, एक मैच में ज़ीरो, दो, एक, मतलब इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि जब विकेट नहीं लेते हैं ना पिटाई बहुत होता है, और इस टीम के पास बहुत ज़्यादा बॉलिंग ऑप्शंस है। शिरजाद मेरे हिसाब से तो मस्ट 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 पिक है, सबसे अच्छा बॉलर है इस टूर्नामेंट का, one of the best bowler Sahak. अब मुझे तो बहुत मन नहीं करता है, बट टीम ना आप देखोगे तो डेथ में डलवा रहा है। 1.5 ओवर है यहाँ पे, यहाँ पे 1.5 ओवर है, एक ओवर में दो विकेट, मतलब एक विकेट टेकर है, मतलब बहुत ही घटिया बॉलिंग लगता है मुझे देखने में, बट स्टिल विकेट निकाल के जा रहा है तो हम लोग ट्राई कर सकते हैं। और हाँ बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा चॉइसेस नहीं है, ले लेना। ये जो बंदा है ना एच आर से, लास्ट ईयर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था, हर मैच में इनका विकेट था। इस सीजन में ना दोनों मैच में शुरू में पिटाई हुआ, बट देखना मैं आपको ऑन रिटर्न दे रहा हूँ, कभी भी कम करेगा और बहुत अच्छा बॉलिंग करेगा। टीम का मेन बॉलर है गाइस एच अरब से, हमीद अरब से, ठीक है। जेकेपी, अब इनसे रियाज खान लास्ट मैच में दो विकेट निकाला था, उसका पहला वाला मैच जो सेम डे में था विकेटलेस बॉलिंग नहीं किया था। मुश्किल है बोलना कब करेगा कब नहीं करेगा, बट हाँ बॉलिंग कर सकता है और ठीक ठाक स्पिन करा लेगा, सॉरी राइट मीडियम कराएगा। समी इब्राहिम खेल ये बॉलिंग करेगा नहीं, ये आपको बैटिंग से जो पॉइंट देना है देगा। और हाँ लॉन्ग ऑन में खड़ा होता है बंदा, कहाँ पे लॉन्ग ऑन में, लॉन्ग ऑन में टीम इनिंग्स टीम का ना सबसे बेहतर जो फील्डर होता है ना, हमेशा देखना, आप इंटरनेशनल क्रिकेट भी पकड़ सकते हो, लॉन्ग ऑन से deep mid wicket, long off long on deep mid wicket, सबसे बेहतरीन फील्डर खड़ा होता है, जैसे कि हमारे जड्डू भाई भी खड़े होते हैं। तो आप ये कंपेयर मत करना, फिर बाद में ट्रोल हो जाऊंगा मैं। तो मैं जस्ट बोला कि टीम का बेस्ट फील्डर माना जाता है शायद समी इब्राहिम गिल को, तो कैचेस वैचेस पकड़ सकते हैं। इस्माइल मेरे हिसाब से ट्राई कर सकते हो, बट हाँ बॉलिंग कर नहीं रहा है रिसेंटली। लास्ट सीजन बॉलिंग किया था, बट रिसेंटली मैंने देखा डोमेस्टिक में बॉलिंग नहीं किया, अब एशियन में भी अब तक बॉलिंग कर नहीं रहा है रिसेंटली, लास्ट एक डेढ़ महीने का बात कर रहा हूँ। ओवरऑल बॉलिंग रिकॉर्ड बहुत अच्छा है इनका। ज़बीउल्लाह बहुत बड़ा पिक है और कैप्टन वाइस कैप्टन पिक है, एंड साथ ही साथ अच्छा हार्ड हिटर है, हार्ड हिटर है क्योंकि हर बॉल घुमाता है। और दूसरा बात क्या है ना, विकेट टेकर है, रॉ विकेट टेकर है। तो ये शुरू में बॉलिंग करेगा, पावर प्ले में ओपोनेंट के बैट्समैन खेलेंगे वहाँ से, मतलब बाबर खेलेगा, मतलब खेलेगा बाबर के साथ बशीर अहमद ओपन करेगा।
और दोनों अच्छे ठीक ठाक बैट्समैन है। बाबर का विकेट मुझे लगता है कि ज़बीउल्लाह जदरान शायद निकाल ले, because Bashir Ahmed देख के खेलता है, ऐसा नहीं है कि हर बॉल घुमाता है। शिरजात आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर होंगे, आप ले लेना। बॉलिंग सेक्शन में I think better choice, मतलब नहीं बंदा, मतलब यहाँ से मुश्किल है ऑलराउंडर सेक्शन में एफर्ट करना, एफर्ट करना मुश्किल है। वाबिया जी को लेने से ले सकते हो, डिसेंट प्लेयर है, बॉलिंग दोनों मैच में दो दो ओवर डाला तो ट्राई कर सकते हैं। रहमान बाबर ऑलराउंडर सेक्शन में, बार बार बता रहा हूँ, ऑलराउंडर सेक्शन में ना मुश्किल है लेना, जेल में ट्राई कर सकते हो रहमान बाबर को, और टीम बॉलिंग करा रहा है। अब मैं पास रिकॉर्ड में आता हूँ, अब ध्यान से सुनते जाना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। लास्ट सीजन में सभी इब्राहिम खेल ठीक ठाक था, बहुत खास था नहीं, बॉलिंग करा सकता है, कभी कभार करा लेता है। ज़बीउल्लाह लास्ट सीजन में ना पाँच मैच में दस विकेट, मैं क्यों बता रहा हूँ, भयंकर प्लेयर है यार। बैटिंग से ज़्यादा परफॉर्मेंस था नहीं, बट रिसेंटली बैटिंग में बहुत सुधार है इनका। आ, मतलब नहीं बंदा उस्मान अली, ये सब ये सब मैं बोल के टाइम आपका वेस्ट नहीं करना चाहता। रियाज खान लास्ट सीजन अगर ध्यान से देखोगे आठ मैच में तीन ओवर डाला था, बॉलिंग ज़्यादा किया नहीं था, बट रिसेंटली डोमेस्टिक में ना इस्माइल जो लास्ट सीजन में नौ ओवर डाले थे आठ मैच में, बॉलिंग ज़्यादा कर नहीं रहा है, बट रियाज खान बॉलिंग कर रहा है रिसेंटली डोमेस्टिक में, एंड रियाज ओपन करेगा तो I think रियाज एक थोड़े बेटर हो जाते इस्माइल से। यहाँ पे तनवीर तो मतलब ही नहीं बंदा, ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे, बॉलिंग करेंगे नहीं तो मैं नहीं लूँगा। जुबैर जी अगर आएगा तो जेल में ट्राई करना, मत लेना ज़्यादा। बाबर रहमान डोमेस्टिक में पंद्रह मैच में छब्बीस ओवर में नौ विकेट है, ठीक ठाक बॉलर है। सरगुल शिरजात लास्ट सीजन ईसीएन में बहुत अच्छा बॉलिंग किया था, मेरा मानना है आपके लिए लेना पड़ेगा। वाबिया को आप जरूर ट्राई कर सकते हो। बाकी बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा चॉइसेस नहीं है तो हम लोग ले सकते हैं भाबिया जी को। आदिल जवाइद अगर खेलेगा ना, एक बॉलिंग ऑप्शन निकल के आएगा। अगर ये खेला और ये सब खेला जो जो लास्ट मैच में खेला, उस सिनेरियो में रियाज खान का ओवर कट सकता है, याद रखना रियाज खान का ओवर उस सिनेरियो में कट सकता है अगर आदिल जवाइद खेला तो। बाकी यार मुझे लगता है कि आ, मुझे समी इब्राहिम खेल शायद बॉलिंग करते हुए ना दिखे, और आ, ये समीउल्लाह इब्राहिम खेल और रियाज खान शायद बॉलिंग डाल जाए पार्ट टाइमर, ठीक है। कैप्टन चॉइसेस में सबसे अच्छा नाम मेरे हिसाब से ज़बीउल्लाह ज़दरान, because ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेगा, बट विकेट टेकर है, बट स्टिल अगर बाबर चल गया और बशीर चल गया तो ये पावर प्ले में अपना ओवर कंप्लीट करा के चाहता है, याद रखना। और ठीक ठाक प्लेयर है। नसरतुल्लाह सुल्तान, अब ये अगर वीकी सेक्शन में रहा तो मैं शायद कैप्टन ना बनाऊँ, because ये बैटिंग से केवल तब पॉइंट दे सकते हैं, और ओपोनेंट का बॉलिंग बहुत ख़राब नहीं है, हाँ बहुत अच्छा नहीं है ऐसा मैं नहीं बोलूँगा, बहुत अच्छा बॉलिंग लाइनअप है। ज़बीउल्लाह ज़दरान उनका मेन बॉलर है, बट स्टिल ठीक ठाक बॉलिंग है, तो मैं शायद नसरतुल्लाह अगर बॉलिंग ना करे तो मैं पसंद नहीं करूँगा कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का, ठीक है। बाकी इस मैच को रिलेटेड अपडेट, फ्यूचर मैचेस को रिलेटेड अपडेट सब कुछ टेलीग्राम पे आएगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। फिलहाल क्या किया मैंने, मैंने वाइस कैप्टन इनको रखा, कैप्टन इनको रखा, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, बहुत अच्छा प्लेयर है। बशीर अहमद है हमारे पास, समी इब्राहिम खेले, मोहम्मद इस्माइल फिलहाल मेरी टीम का पार्ट, एस शिरजात, आर खान, बास मोहम्मद। अब देखो बास मोहम्मद बहुत टाइम में ना विकेट लेस भी जाएगा, याद रखना। दाऊद शिरजात मस्ट पिक। अब्बास खान है मेरे पास फिलहाल, और गाइस मेरे पास है यारमल सहक। तो अब्बास, अब्बास जी को जो भी बॉलिंग फर्स्ट करेगा ना, तो भव्य पटेल और अब्बास, इन दोनों से किसी एक को ले लेना जो बॉलिंग फर्स्ट करेगा। अब्बास ना एक मैं बार बार बता रहा हूँ, एक बहुत अच्छा बॉलर है, बट जो इशू है इनके साथ वो है कि ये विकेट टेकर है नहीं, किफ़ायती बॉलिंग करते हैं, ठीक है। बट भव्य करेंगे मिडिल ऑर्डर में, एंड मेरा मानना है कि अगर फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग हुआ भव्य का, तो ना भव्य को भी आप ट्राई कर सकते हो, पहला पॉइंट, बिकॉज ये आपको डेथ में भी करा सकता है। दूसरा पॉइंट कौन है यहाँ पे लेने लायक कौन लगे मुझे, बाकी तो कुछ ही ज़्यादा मुझे चॉइस लग नहीं रहा है। इंपॉर्टेंट बात क्या है ना, ये जो बंदा है ना मोहम्मद बाबर, ये आपको लास्ट मैच में बहुत ज़्यादा पॉइंट, मतलब ये सब पॉइंट दिया था, बट जो इशू है ये आपको ओपन करते हुए दिखेगा, बॉलिंग करेगा नहीं, और हाँ अटैकिंग खेलता है, बहुत अटैकिंग खेलता है, बहुत अटैकिंग खेलता है। तो जबीउल्लाह जदरन एक रॉ विकेट टेकर है, मुश-, इनका खिलाफ अटैकिंग खेलना इनको मुश्किल हो सकता है। यहाँ पे आइदर इनका विकेट गिरेगा वरना इनका पिटाई होगा, तो आपके मर्जी आप क्या कर रहे हो। आप इनको अगर कैप्टन कर रहे हो तो ऑब्वियसली इनको शायद आप ना करो। हाँ एच अरबजाई को ज़रूर ट्राई करना, अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो ज़रूर से ट्राई करना, एक अच्छा प्लेयर है, डिसेंट प्लेयर है, एंड शुरू में पावर प्ले में बॉलिंग करेगा, और पावर प्ले में ना इनका समी इब्राहिम खेल ओपन कर रहा है, समी इब्राहिम खेल का ना विकेट गिर सकता है, और रियाज खान, दोनों रियाज खान और समी इब्राहिम खेल ओपन कर रहा है, और दोनों बहुत अटैकिंग खेलता है, तो वहाँ से अरबजाई का पिटाई होगा वरना अरबजाई विकेट निकालेगा, ठीक है। बाकी इस मैच का रिलेटेड एंड नेक्स्ट मैचेस के रिलेटेड अपडेट टेलीग्राम पे आएगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, bye.